Hello guys and welcome back to Gaadiwale. मेरा नाम है आदित्य और पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि ऐसी कौन कौन सी गाड़ियां हैं जो आपकी 10 लाख के बजट के अंदर आपको मिल जाती है, आपके लिए वैल्यू फॉर मनी होने वाली है और उनमें सेफ्टी को हमने सबसे बड़ी प्रेफरेंस दी थी। आज उसी गाड़ी को आगे बढ़ाते हुए हमने 10 से 15 लाख के बीच में एक पांच ऐसी गाड़ियां लेकर आए हैं आपके लिए जो आपके लिए बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होगी। आपको उन गाड़ियों को लेने के बाद कोई रिग्रेट नहीं होगा। तो वो गाड़ियाँ कौन कौन सी हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। एक और बात, जो हम इनमें सीरियल नंबर बताने वाले हैं, पहले नंबर पर दूसरे नंबर पर, ये इसी क्रम में नहीं है, ये हमने रेंडमली उठाए हैं। आप इनको ये ना सोचे कि ये सबसे बेस्ट गाड़ी है पहले नंबर पर जो बताया या फिर सेकंड पर जो बताया वो थोड़ी कमज़ोर गाड़ी है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। ये हमने रेंडमली नंबर्स लिए हैं, ये आपकी प्रेफरेंस के ऊपर है कि आप कौन सी गाड़ी पसंद करते हैं लेना। तो सबसे पहले बात करेंगे हम XUV 700 की। इसका जो एम एक्स वेरिएंट है सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि इसमें जो आपको features मिलते हैं ना, ये आपको मोर देन सफिशिएंट होने वाले, क्योंकि इन features को बेसिक नहीं कह सकते, बेसिक से भी थोड़ा एक कदम ऊपर जाते हैं। इसमें आपको टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम भी मिल जाता है। ये गाड़ी आपको ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करती है। इसमें आपको टू लीटर का पेट्रोल इंजन और एक टू पॉइंट टू लीटर का डीजल इंजन मिलता है। आपको इसमें मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिल जाता है। सेफ्टी की अगर बात करें तो इस गाड़ी ने ग्लोबल एनकैप में पूरे फाइव स्टार रेटिंग हासिल की है, तो कोई भी समस्या नहीं होने वाली है। आप सेफ्टी के लिहाज से देख ले, परफॉर्मेंस के लिहाज से देख ले, ये गाड़ी आपके लिए बेस्ट साबित होने वाली है। और ये गाड़ी काफ़ी बड़ी है, मस्कुलर लगती है, तो चलाने में भी इसे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। अगली जो गाड़ी है वो होने वाली किया की तरफ से, Kia carens. ये गाड़ी लगभग 11 लाख रुपए से शुरू हो जाती है। इसका जो बेस वेरिएंट है उसी में आपको छः एयरबैग मिल जाते हैं, मतलब सेफ्टी का इस गाड़ी में पूरा पूरा ध्यान रखा गया है। और ऐसा नहीं है कि बिल्ड क्वालिटी हल्की है, बिल्ड क्वालिटी भी एकदम सॉलिड इसमें फील होती है। अब इसके कंफर्ट की बात करें तो इस गाड़ी में आपको फ्रंट रो, मिडिल रो और रियर रो जो बैक सीट है, तीनों रो में आपको बेहतरीन कंफर्ट मिलता है जो आपको और किसी गाड़ी में नहीं मिलने वाला है। इसके इंजन्स की बात करें तो इसमें आपको तीन इंजन ऑप्शंस मिलेंगे। एक मिलेगा आपको 1.4 लीटर का टर्बो पेट्रोल, एक मिलेगा 1.5 लीटर का नॉर्मल पेट्रोल इंजन और तीसरा मिलेगा 1.5 लीटर का टर्बो डीजल इंजन। और इसमें आपको बेस मॉडल से ही 8 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाएगा, जो एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों को सपोर्ट करेगा। इसमें आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और सेवन स्पीड डीसीटी ट्रांसमिशन भी देखने को मिल जाता है। अगली जो गाड़ी है वो है टाटा की तरफ से नेक्सॉन। ये काफ़ी वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट होने वाला है। इस गाड़ी ने ग्लोबल एनकैप में पूरे फाइव स्टार की रेटिंग भी हासिल की है। काफ़ी मजबूत गाड़ी ये है और हमें पता है टाटा के प्रोडक्ट कितने ज़्यादा मजबूत है, कितने ज़्यादा रिलायबल है, रीसेल की कोई चिंता नहीं है। बात करें इसकी राइड एंड हैंडलिंग की तो उसका भी कोई तोड़ नहीं है। ये काफ़ी अच्छी आपको राइड एंड हैंडलिंग प्रोवाइड करती है और काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट भी है। इसमें आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है और एक 1.5 लीटर का टर्बो डीजल इंजन मिलता है।
और इसमें आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं। ये गाड़ी आपको कहीं भी डिसअपॉइंट नहीं करेगी। बस एक पॉइंट है जहाँ पर ये गाड़ी आपको डिसअपॉइंट करती है, वो इसका AMT वर्जन। इसका जो AMT है वो काफ़ी ज़्यादा जर्की फील होता है दूसरी गाड़ियों के कंपैरिजन में। अगर आपने दूसरी AMT चलाई है तो उन गाड़ियों का AMT इतना जर्की नहीं होता है जितना नेक्सॉन में है। तो अगर आपको ये गाड़ी का AMT लेना है तो आप पहले उसे सिटी ट्रैफिक में ड्राइव करके देखिए, तब उसके बारे में सोचिए, वरना आप अगर मैनुअल ट्रांसमिशन लेना चाहते हैं तो आपको कहीं से कहाँ तक कोई समस्या नहीं आने वाली है। अगली जो गाड़ी है वो MG की तरफ से है, Mg astor। ये गाड़ी जो बेस मॉडल में आपको प्रोवाइड करती है वो कोई भी गाड़ी नहीं करती। इसका जो सीधा कॉम्पिटिशन है वो Hyundai creta के साथ है, पर आपको Hyundai creta में ना बेस मॉडल में आपको म्यूजिक सिस्टम भी नहीं मिलता है, ना आपको स्टीयरिंग पर कोई कंट्रोल मिलता है, ना आप ORVM को इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हो। ऐसा कोई भी फीचर आपको क्रेटा में देखने को नहीं मिलता है। पर जो आपकी Mg astor है इसमें आपको <clears throat> इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM भी मिल जाते हैं, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं, टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है जो एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों को सपोर्ट करता है। इसके अलावा आपको एक अच्छा सा म्यूजिक सिस्टम भी देखने को मिल जाता है। क्वालिटी की बात करें तो गाड़ी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। तो ये आपके लिए एक बहुत ज़्यादा बेटर ऑप्शन हो सकता है अगर आप क्रेटा पर जाने का सोच रहे हैं और आपको सस्ते में गाड़ी चाहिए, मतलब आप बेस मॉडल लेना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि उसमें आपको बहुत कुछ मिल जाए, तो आप Mg astor की तरफ जा सकते हैं। इसमें आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है जो आपको 5 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ देखने को आता है। जो आपकी सुविधा है उस हिसाब से आप कोई भी ट्रांसमिशन ले सकते हो। हमने दो SUVs के बारे में बात करी है, दो कॉम्पैक्ट SUVs के बारे में बात करी है। अब बची एक सेडान जो होने वाली है होंडा की तरफ से, Honda city. Honda city जो है होंडा का स्टार्टिंग से ही काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रोडक्ट रहा है, क्योंकि Honda city की जो मांग है वो शुरू से ही काफ़ी ज़्यादा हाई रही है और गाड़ी ने कभी निराश नहीं किया है। हमेशा ही परफॉर्मेंस की बात करें या राइड एंड हैंडलिंग की बात करें या कंफर्ट की बात करें, कहीं पर भी ये गाड़ी मात नहीं खाती है। काफ़ी सालों से ये गाड़ी चलती आ रही है मार्केट में, आज भी इस गाड़ी का बहुत ज़्यादा क्रेज़ है। इस गाड़ी में बेस वेरिएंट से ही आपको चार एयरबैग का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो सेफ्टी के बारे में भी आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। इस गाड़ी में आपको दो पेट्रोल इंजन मिलते हैं, एक मिलता है 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन, दूसरा मिलता है 1.5 लीटर का डीजल इंजन। ये तो रही हमारी आज की गाड़ियाँ, पर आपको इनमें से कौन सी गाड़ी लेना चाहिए? आप अगर सेवन सीटर गाड़ी लेना चाहते हैं, आपको एक बड़ी सी गाड़ी चाहिए जिसका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा हो, तो आप डेफिनेटली XUV 700 की तरफ जा सकते हैं। आपको कंफर्ट का ज़्यादा ध्यान रखना है और आपको थोड़ी कम कीमत देना है गाड़ी के लिए, बेस वेरिएंट से आपको अच्छा कंफर्ट चाहिए तो आप Kia carens की तरफ जा सकते हैं। और आपको एक कॉम्पैक्ट SUV लेना है तो आप Tata nexon और Mg astor दोनों में से कोई भी चूज़ कर सकते हैं, आपका कोई भी डिसीजन गलत नहीं होगा। आपको जो डिज़ाइन पसंद आता है, जो कंपनी आपको ज़्यादा पसंद आती है वो आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको भविष्य में कभी पछतावा नहीं होने वाला है।
रही आखिरी गाड़ी की बात तो सेडान, अगर आपको सेडान पसंद है तो आप Honda city की तरफ डेफिनेटली जा सकते हैं। 15 लाख के बजट के अंदर आपको कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। तो यही कुछ था आज की वीडियो में। वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।